Hello friends, में श्रिवाम, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लाग करोण, अरब, खरब, नील, मीलियन, बीलियन, प्रिलियन, इस सब क्या होता है? तो दो सिस्टम होते हैं, एक इंट्रनेशनल लंबरिंग सिस्टम होता है, तो इंट्रनेशनल लंबरिंग सिस्टम होता है, तो इंट्रनेशनल लंबरिंग सिस्टम में भी वन को इंट्रनेशनल लंबरिंग सिस्टम में लिखते हैं, इंट्रनेशनल लंबरिंग सिस्टम में वन ही लिखते हैं इंडिया नमिल सिस्टर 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 में भी टैल लिखते हैं ऐसे 10,000 तक तो एक ही होता है पर जैसे हैं 10,000 के आगे चले जाते हैं तो दूसरा बोलने लगते हैं दूसरी चीज लिखने लगते हैं तो थैन थाउजन के बाद वर लैक आता है इंट्रटेशनल लिम्यरो खार हो आता है। फिर इंटर्नेशनल लमेल सिस्टम में 1 मिलियन आता है, फिर इंटर्नेशनल लमेल सिस्टम में 1 करोल आता है, फिर इंटर्नेशनल लमेल सिस्टम में 10 मिलियन आता है, फिर इंटर्नेशनल लमेल सिस्टम में 10 करोल आता है, तो इंटर्नेशनल लमेल सिस्टम में 100 मिलियन आता ह तो इधर देखिए कि जैसे इंडिया नम्रिन सिस्टम में हमने 1,000 लिखा, इंटरनेशनल नहीं 1,000 लिखा, इंडिया नम्रिन सिस्टम में 10,000 लिखा, इंटरनेशनल नम्रिन सिस्टम में भी 10,000 लिखा. पर जब हम 10,000 के आगे जाते हैं तो चेंज हो जा रहा है तो इंडियन नमरीन सिस्टम में 1 लेक हो जा रहा है और इंटरनेशनल नमरीन सिस्टम में 100,000 हो जा रहा है तो इसका मतलब है कि इंडियन नमरीन सिस्टम में सिर्फ 1 लेक हो जा रहा है पर इंटरनेशनल नमरीन सिस्टम में 1,10 लेक हो जा रहा है उसके बाद मिलियन आ रहा है तो इसका मतलब कि इंटरनेशनल नमरीन सिस्टम में है 1,10,100 और इंडियन में है 1 और 10 तो फिर यहां पर इंडियन नमरीन सिस्टम में 10 अरब आ रहा है तो इंटरनेशनल नमरीन सिस्टम में 10 बिलियन है इंडियन नमरीन सिस्टम में 1 खराब है तो इंटरनेशनल नमरीन सिस्टम में 100 बिलियन है इंडिया नवर सिस्टम में 10 खराब है तो इंटर्नेशनल लवर सिस्टम में 1 ट्रिलियन है इंडिया नवर सिस्टम में 1 नील है तो इंटर्नेशनल लवर सिस्टम में 10 ट्रिलियन है इंडिया नवर सिस्टम में 10 नील है तो इंटर्टर्शनल सिस्टम में 100 ट्रिलियन है फिर जैसे ही है जो अगर हमें इन सब को मतलब इंडिया नवर सिस्टम को इंगलिश में लिखना हो तो करोड के आगे इंगलिश में मतलब होता नहीं है तो अगर हमें वन अरब को लिखना हो मतलब का इंगलिश में तो हम 100 करोड लिखेंगे अगर 10 अरब को लिखना हो तो 1000 करोड होगा वन खरब को लिखना हो तो 10,000 करोड होगा तेन खरब को लिखना हो तो वन लैक करोड होगा वन नील को लिखना हो तो टेन लैक करोड होगा तेन नील को लिखना हो तो हंड्रेड लैक करोड होगा तो आप ये जो बीच बीच में कॉमा टाइप का देख रहे होगे इसे पीरियड कहते है तो जो इंडियन नम्बरिन सिस्टम में पीरियड पहले थ्री नम्बर के बाद एक पीरियड लगता है उसके बाद टू नम्बर के बाद एक पीरियड लगता है ऐसे इंडियन नम्बरिन सिस्टम में पीरियड लगता है और फिर जो international number system में period होता है पहले three number के बाद एक period लगता है फिर दूसरा period भी three number के बाद फिर तीसरा period भी three number के बाद ऐसे लगता है तो thanks for watching this video please like, share and subscribe